प्लीज प्लीज मुझे मत मारो, मैं तुम्हें न्याय दिलाऊंगा, मैं कसम खाता हूं। रघु ऐसा मत करो, मेरा एक छोटा बच्चा है। मेरा भी था और न्याय मैं खुद करूंगा। नहीं रघु, नहीं नहीं।
ये इस महीने का दूसरा मर्डर है और ठीक उसी तरीके से इस व्यक्ति का मर्डर हुआ है जिस तरीके से पहले मर्डर हुए हैं। कातिल लोगों को एडवर्टाइजिंग होर्डिंग पर टांग देता है। क्या ये केस रघु और उसके परिवार से जुड़ा है? ये जानने के लिए देखते रहिए। रघु अपनी पत्नी जेस्सी और अपने बेटे सनी के साथ खुशहाल जिंदगी जी रहा था। रघु अपनी पत्नी और बेटे को अपनी नई कार में घूमने के लिए ले जा रहा था।
पापा, ये कार तो बहुत अच्छी है, आप मुझे रोज स्कूल इसी में छोड़ेंगे ना?
हाँ बेटा, तुम इसी कार से अब रोज स्कूल जाया करोगे।
ये I love you पापा।
बहुत ही अच्छी कार है रघु, आखिर में हमने कार ले ही ली। मुझे भी चलाना सिखाओगे ना?
हाँ क्यों नहीं।
रघु अपनी कार में पेट्रोल डालने के लिए पेट्रोल पंप पर जाता है। वहां पर एक बड़ा सा एडवर्टाइजिंग होर्डिंग लगा हुआ था जिस पर मंत्री की बड़ी सी फोटो लगी हुई थी।
पापा, मुझे आइसक्रीम खानी है, मेरे लिए आइसक्रीम लेकर आइए ना।
नहीं नहीं, कोई आइसक्रीम नहीं मिलेगी। अभी केक खाया ना तुमने?
जाने दो जेसी, आज बाहर आए हैं घूमने के लिए, तो उसे जो खाना है खाने दो। रुको बेटा, मैं अभी तुम्हारे लिए आइसक्रीम लेकर आता हूं।
तुम्हारे ही लाड प्यार से बिगड़ जाएगा ये। जाओ और जल्दी आना आइसक्रीम लेकर। रघु सनी के लिए आइसक्रीम लेने जाता है। रघु जैसे ही आइसक्रीम खरीदकर अपनी कार के पास बढ़ता है, उसके चेहरे पर बड़ी सी मुस्कुराहट थी और सनी कार की विंडो से बाहर निकलकर अपने पिता को देखकर मुस्कुराता है। तभी वो बड़ा सा एडवर्टाइजिंग होर्डिंग पेट्रोल पंप पर गिर जाता है।
सनी! नहीं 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 नहीं, सनी, जेसी, नहीं।
रघु की जिंदगी मानो एक पल में चकनाचूर हो गई। सनी और जेस्सी दोनों उसे हमेशा के लिए छोड़कर चले गए थे। रघु अपने आप को संभालता है और पुलिस में एडवर्टाइजिंग होर्डिंग वालों के खिलाफ शिकायत करने जाता है।
मुझे उन एडवर्टाइजिंग होर्डिंग वालों के खिलाफ शिकायत करनी है। मेरी बीवी और बच्चा सब उसके नीचे आकर मर गए। तुम तो नहीं मरे ना? वो होर्डिंग मंत्री शुक्ला का था, उनके खिलाफ थोड़ी हम कुछ करेंगे ना बाबा ना।
सुन पुलिस, अपना काम कर। मैं हाई कोर्ट का लॉयर हूं। तू शिकायत लिख, फिर बनाकर फाइल मुझे भेज। मैं खुद देख लूंगा कि उसके बाद मुझे क्या करना है। अरे सर जी, गुस्सा काहे होते हो? बैठ जाओ बैठ जाओ, थोड़ा ले दे के खत्म करो। मैं खुद मंत्री जी से बात करूंगा। जितना बोला है उतना करो और फिर लिखो।
रघु पुलिस स्टेशन से जाने लगता है। तभी रघु टीवी पर रिपोर्टर को कहते हुए सुनता है, आज सुबह पेट्रोल पंप पर एक एडवर्टाइजिंग होर्डिंग गिर गया जिससे बहुत लोगों की जान चली गई। लोग पेट्रोल पंप पर नारे लगा रहे हैं, जस्टिस फॉर the family, मगर जो चला गया है वो तो चला गया। अब इन लोगों को क्या न्याय चाहिए? इन लोगों के पास कोई काम नहीं है, इसीलिए ये जस्टिस फस्टिस कर रहे हैं।
जब तुम लोगों के साथ ऐसा होता ना, तब तुम्हें मालूम पड़ता।
रघु पुलिस स्टेशन से निकल जाता है। पुलिस वाला मंत्री के घर जाता है, जहां पर वो रिपोर्टर और एडवर्टाइजिंग कॉन्ट्रैक्टर भी खड़े होते हैं।
मंत्री जी, ये रघु इस केस को ऊपर तक ले जाने की बात कर रहा है। वो कोई हाई कोर्ट लॉयर है। इस हादसे में उसकी बीवी और बच्चा भी चल बसे थे। उसका कुछ करना होगा मंत्री जी। सबको मैंने पैसे खिला दिए हैं, इसे भी पैसे खिला देंगे। नहीं मानेगा, देख चुका हूं, उसने साफ साफ मना कर दिया। जब घी सीधे हाथ से ना निकले तब उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है।
आपको जो करना है जल्दी करना होगा। अगर ये कोर्ट में पहुंच गया तो ये खबर मुझे अपने चैनल पर दिखानी ही होगी।
एस पी, उसे मेरे फार्म हाउस पर बुलाओ, मैं उससे खुद बात करूंगा।
एस पी उसे थाने में बुलाता है और कहता है कि मंत्री साहब ने उसे फार्म हाउस पर बुलाया है और जो उसके साथ हुआ उसका उन्हें बहुत खेद है। वो बस उससे कुछ बात करना चाहते हैं।
मैं आ तो जाऊंगा, मगर ये केस मैं लड़कर रहूंगा।
रघु मंत्री के फार्म हाउस पर पहुंचता है, जहां पर उसके साथ दो गुंडे और पुलिस वाले भी खड़े होते हैं।
आओ आओ रघु, तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे। चाय वगैरह लोगे? नहीं, मुझे कुछ नहीं लेना है। आप बताइए कि आपको क्या बात करनी थी। इस केस को तुम वापस ले लो। कुछ पैसे वैसों की जरूरत हो तो मैं दे दूंगा। इतना पैसा देंगे कि तुम अपनी जिंदगी में कभी कमा नहीं पाओगे। वैसे भी केस करने से तुम्हारी मरी हुई पत्नी और बच्चा वापस आ जाएंगे क्या?
मुझे अगर पैसों का पहाड़ भी दोगे ना तो भी मैं नहीं लूंगा, क्योंकि मेरी दुनिया ही मुझसे तुम लोगों ने छीन ली है। मैं ये केस लड़ूंगा और जीतूंगा भी, फिर तुम हंसते रहना। हमने अच्छे से समझाने की कोशिश की लेकिन तुम माने नहीं। पकड़ लो इसे और जस्टिस दिलाओ, इसे जिंदा गाड़ कर। छोड़ो मुझे, छोड़ो, नहीं।
सब मिलकर उसे फार्म हाउस के पीछे जिंदा गाड़ देते हैं। वो चीखता रहता है लेकिन कोई उसकी एक नहीं सुनता।
<laughs> अब करते रहना केस जमीन के नीचे से। <laughs> चलो अब यहां से निकलते हैं।
उस रात पूरा चांद आसमान में निकला होता है। जंगल में एक लाल आंख दिखाई देती है, एक खूंखार भेड़िया जिसके गले में मोतियों का हार था और उसके माथे पर तीसरी आंख थी। वो वहां पहुंचता है जहां पर रघु को गाड़ा हुआ था। वहां पहुंचकर वो भेड़िया आसमान में पूरे चांद को देखकर तेजी से हाउल करता है और वहां से निकल जाता है और वो बाहर आ जाता है ज़ॉम्बी के रूप में, बड़े नाखून और बेमिसाल ताकत के साथ।
सबसे दर्दनाक नाक टूटना या पैर टूटना नहीं है, बल्कि सबसे दर्दनाक जिनके साथ तुमने यादें बनाई हैं उनका खुद याद बन जाना है।
सबसे पहले वो उन दो गुंडों के पास जाता है।
आज तो मंत्री शुक्ला बहुत खुश थे, उन्होंने इतनी अच्छी रकम दी, वो भी बस एक इंसान को मारने के लिए। सही कह रहे हो, हमें ऐसे ही उनका काम करते रहना चाहिए और उनके लिए हम किसको मार सकते हैं ये सोचना पड़ेगा हमें।
उनके पीछे ही रघु खड़ा होता है।
मैं कुछ मदद करूं इसमें?
रघु उन्हें बीच में से काट देता है और उन्हें हाईवे के एडवर्टाइजिंग होर्डिंग पर टांग देता है, ठीक मंत्री के पोस्टर के बगल में। ये देखकर सुबह सुबह वहां से जाने वालों का दिल मानो दहल सा जाता है।
एस पी, ये सब क्या हो रहा है? जाओ और देखो किसने किया ये। हाँ सर, अभी जाता हूं।
एस पी अपनी कार में बैठता है। उसकी गलती बस इतनी होती है कि वो अपने साथ कार में किसी और को नहीं बिठाता।
एस पी साहब, कैसे हैं आप? कौन है? कौन है? पहचाना नहीं क्या? आपने नाइंसाफी की थी, सोचा नाइंसाफी तुम्हें वापस दे दूं।
रघु उसे मार देता है।
और तीसरे दिन रिपोर्टर अपने स्टूडियो से बाहर किसी से फोन पर बात करते हुए निकलती है। मंत्री जी, ये सब क्या चल रहा है? पहले वो दो गुंडे और अब एस पी सर। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, कहीं ये रघु का काम तो नहीं। मैं अभी आपके घर आ रही हूँ। वो रिपोर्टर रिक्शा पकड़ने लगती है। रिक्शा, रिक्शा।
कहां जाना है मैडम? बैठ जाइए, मैं छोड़ दूंगा आपको आपकी मंजिल पर।
ठीक है। वो रिपोर्टर को मंत्री के घर ले जाता है। वहां जाकर वो मंत्री के घर का दरवाजा खटखटाती है। जैसे ही मंत्री दरवाजा खोलता है, वो अपने दरवाजे पर उस रिपोर्टर का सिर टंगा हुआ देखता है। उसकी सांसें मानो बंद सी हो गई हों। वो पीछे मुड़ता है और वहां पर रघु होता है।
तुम रघु, तुम तुम यहां कैसे? कमाल है मंत्री जी, मेरी ऐसी सूरत होने के बाद भी आपने मुझे पहचान लिया। अच्छी बात है। आ, मुझे माफ कर दो रघु, वो होर्डिंग मेरी वजह से नहीं गिरा, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। गलती तो मेरे परिवार की भी नहीं थी, उनको किस बात की सजा मिली फिर? बच्चा था छोटा मेरा, बताओ उसको किस बात की सजा मिली मंत्री जी? आज आप न्याय का स्वाद चखिए।
रघु मंत्री के पेट में से अपना हाथ आर पार कर देता है और उतने में ही कोई ऊपर वाले माले से चीखता है,
पापा, पापा, मैं नीचे आ जाऊं? मुझे आइसक्रीम खानी है।
रघु वहां से निकल जाता है। इंस्पेक्टर अश्विन थाने में अपनी नाइट ड्यूटी कर रहा था। अचानक से एक कैदी बुरी तरह चीखने चिल्लाने लगा।
आ, बचाओ! अरे कौन है भाई, क्या हो गया?
वो अपनी कुर्सी से उठा और उस लॉकअप की तरफ गया जहां से आवाज आ रही थी।
अरे क्या हो गया, ऐसे क्यों चिल्ला रहा है? साहब साहब ये देखिए, पता नहीं कौन है। मैं तो इस लॉकअप में अकेला था, फिर ये कहां से आ गया? कितनी भयानक हंसी हंसे जा रहा है। <laughs> तो इसमें डरने वाली कौन सी बात है? अभी देखता हूं कौन है।
अश्विन ने ताला खोला और जैसे ही लॉकअप के अंदर गया, चादर में छिपा वो आदमी और जोर जोर से भयानक आवाज में हंसने लगा।
<laughs>
उसकी हंसी सुनकर एक बार को इंस्पेक्टर अश्विन भी डर गया था। फिर उसने खुद को हिम्मत बंधाई और उसकी तरफ बढ़ने लगा।
अरे कौन है तो?
अश्विन जैसे जैसे उसके करीब जा रहा था, वो चादर समेत दीवार की तरफ खिसकता जा रहा था। अश्विन ने दीवार के पास पहुंचकर हिम्मत करके अचानक से कपड़ा उठाया, लेकिन उस कपड़े के नीचे कोई नहीं था।
ओह my God!
कैदी चिल्लाता हुआ वहां से भाग निकला। इंस्पेक्टर अश्विन ने जैसे ही पीछे पलटकर देखा तो उसके सामने त्रिशूल लिए एक बहुत ही भयानक आदमी खड़ा था। चेहरा नीला पड़ा था और वो अपनी खून भरी आंखों से अश्विन को घूर रहा था।
ब, ब,
भीमा,
अश्विन के इतना कहते ही उसने एक हमला ऐसा किया कि त्रिशूल अश्विन के पेट को चीरता हुआ आर पार हो गया। सुबह की ड्यूटी करने जब इंस्पेक्टर माधव वहां पहुंचा तो अश्विन को मरा हुआ देखकर उसको बहुत हैरानी हुई। उसने बाकी कैदियों से पूछताछ की।
साहब, हम कुछ देख तो नहीं सके, बस रात को उस लॉकअप में बंद कैदी जोर जोर से चीख रहा था। उसकी आवाज सुनकर दरोगा बाबू ने लॉकअप खोला और वो भी लॉकअप के अंदर चले गए। उन दोनों के अलावा किसी की भयानक हंसी भी सुनाई दे रही थी। बस उसके बाद वो कैदी हमें बाहर भागता हुआ नजर आया।
ये सुनकर इंस्पेक्टर माधव को कुछ समझ नहीं आया। उसको लगा कि उस कैदी ने ही अश्विन को मारा होगा, लेकिन वो तीसरा आदमी कौन था जिसकी हंसी बाकी कैदियों को सुनाई दे रही थी? इंस्पेक्टर माधव जब रात को अपनी ड्यूटी खत्म करके घर वापस जा रहा था तो उसकी कार के बोनट पर अचानक वो भयानक आदमी आकर खड़ा हो गया। इंस्पेक्टर माधव ने खौफ में आकर ब्रेक लगा दी। उसने त्रिशूल से इंस्पेक्टर माधव पर हमला किया,
आ!
लेकिन त्रिशूल उसकी आंखों के एक इंच पहले ही रोक दिया।
मैं चाहूं तो तुझे भी अभी खत्म कर सकता हूं, लेकिन तुझको तेरा वादा पूरा करने का एक आखिरी मौका दे रहा हूं।
ऐसा कहकर वो गायब हो गया। अब इंस्पेक्टर माधव को एक हफ्ते पहले गुजरी घटना याद आने लगी। शहर में दो बड़े नेताओं की हत्या से अफरा तफरी मची हुई थी। उसके खून के इल्जाम में पुलिस ने भीमा को अरेस्ट कर लिया था, लेकिन किसी को भी यकीन नहीं था कि भीमा जैसा आदमी किसी का खून कर सकता है।
भीमा,
मोहल्ले वाले तेरी बड़ी तारीफ कर रहे थे, फिर तूने हत्या जैसे कांड को अंजाम कैसे दिया? आदमी की शक्ल देखकर आजकल पुलिस चार्जशीट बनाने लगी है। शक्ल देखकर नहीं, अकड़ देखकर। तूने मर्डर किया है, वो भी दो बड़े नेताओं का। तुझे पता है, पिछले हफ्ते भंडारे का खाना खाकर हमारे एरिया में ना जाने कितने लोगों की मौत हुई थी।
हाँ हुई थी। तो तू कहना क्या चाहता है? जिन दो नेताओं को मैंने मारा है, उन्होंने अपने सामने वाली पार्टी को बदनाम करने के लिए उनके भंडारे वाले खाने में जहर मिलवाया था। अगर मैं तुम्हारे पास आकर कहता तो क्या तुम उनको अरेस्ट करते? उनके खिलाफ इतनी आसानी से एक्शन नहीं ले सकते थे, वो काफी बड़े नेता थे। तो फिर मेरे खिलाफ कैसे इतनी आसानी से एक्शन ले लिया? मुझे भी तो खून करते हुए किसी ने नहीं देखा।
तभी सामने से उन पर कई गुंडों ने फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने जीप से उतरकर उन पर फायरिंग करना शुरू किया, लेकिन उनका कांस्टेबल मारा गया। अब इंस्पेक्टर अश्विन और इंस्पेक्टर माधव ही बचे थे। दोनों तरफ से गोलियां खत्म हो चुकी थी और सामने से गुंडे उनकी तरफ भागे आ रहे थे।
मैं इन सबको अकेला मार सकता हूं। तुम्हें सिर्फ मेरा एक काम करना होगा। मेरे जेल से छूटने तक मेरी बेटी नेहा का ध्यान रखना। उसका मेरे अलावा इस दुनिया में कोई नहीं है। मैं वादा करता हूं कि तेरी बेटी का पूरा ध्यान रखूंगा।
भीमा जीप से बाहर निकला। वहां पर बने शिव मंदिर से भीमा ने त्रिशूल लिया और अकेला उन छह से जा भिड़ा। भीमा उन पर कहर बनकर बरस रहा था और दोनों इंस्पेक्टर ये तमाशा देख रहे थे। भीमा ने अकेले ही उनको खत्म कर डाला और ये देखकर दोनों इंस्पेक्टर हैरान थे। भीमा वापस जीप की तरफ आ रहा था, तभी पीछे से एक गोली चली
आ!
और भीमा वहीं ठंडा हो गया। गोली चलाने वाला आदमी कौन था ये पता नहीं चल पाया।
मैंने इंस्पेक्टर अश्विन को कहा था कि वो अपनी बेटी को अपने घर ले जाकर उसको अपनी फैमिली मेंबर की तरह रखे। शायद अश्विन ने ऐसा नहीं किया होगा। क्या पिछले हफ्ते अश्विन अपने साथ किसी बच्ची को यहां लेकर आया था?
हाँ, वो लेकर आए थे। उन्होंने कहा था कि वो बच्ची अनाथ है। उन्होंने उसको एक दिन हमारे ही घर पर रखा था, फिर उसको अनाथ आश्रम में छोड़ आए थे।
ओह नो, यही गलती कर दी उसने। मुझे अभी उसे वहां से लाना होगा, वरना मुझे भी मार डालेगा।
इंस्पेक्टर माधव देर ना करते हुए सुबह ही अनाथ आश्रम से नेहा को अपने साथ अपने घर पर ले आया और अपनी बीवी और अपने बेटे रिंकू को उसके बारे में सब कुछ बता दिया।
बेटा नेहा, आज से तुम यहीं रहोगी। आज से रिंकू तुम्हारा भाई और हम दोनों तुम्हारे मम्मी डैडी।
हाँ बेटा, अपने भाई रिंकू के साथ खेलोगी, स्कूल जाओगी और मजे करोगी, ठीक है? सुनकर नेहा बहुत खुश हुई। अब inspector Madhav police station duty के लिए निकला तो उसको बाहर भीमा खड़ा हुआ नजर आया।
भीमा,
अब अब तुम डरो नहीं, मैं तुम्हें मारने नहीं आया, बल्कि तुम्हारा शुक्रिया अदा करने आया हूं। मैं अब सुकून से इस दुनिया से जा सकता हूं।
मेरी बात सुनो, उस रात जो हम पर हमला हुआ था वो खास तुम्हें खत्म करने के इरादे से ही हुआ था। किसने मरवाया था मुझे? जिन दो नेताओं को तुमने मारा था उनकी पार्टी के एम एल ए ने तुम्हें मरवाने के लिए गुंडे भेजे थे। एम एल ए रघुवीर। या रघुवीर, तेरी मौत आ रही है।
एम एल ए रघुवीर अपनी हवेली में दो पॉलिटिशियंस के साथ बैठा हुआ था।
<laughs> अच्छा हुआ उसको हमने मौके पर ही खत्म करवा दिया, वरना पुलिस जांच पड़ताल करती तो हमारे नाम भी खुल जाते कि उस भंडारे वाले खाने में जहरीली दवाई हमने ही मिलवाई थी। <laughs>
तभी अचानक से वहां की सारी लाइट्स ब्लिंक करने लगी। सामने खड़ा भीमा जोर जोर से त्रिशूल को जमीन पर मार रहा था और खून भरी निगाहों से उनको देख रहा था।
अब ये कैसे हो सकता है?
ये कहकर वो उठा और उसने पीछे से गन निकालकर भीमा पर फायरिंग की। त्रिशूल से उसकी गर्दन उड़ा दी जो कटकर रघुवीर के कदमों में जा गिरी।
भागो!
दोनों भागने के लिए जैसे ही दरवाजे की तरफ बढ़े, भीमा उनके सामने आ गया और एक ही बार में त्रिशूल दोनों के सीने से आर पार कर दिया। इंस्पेक्टर माधव वहां पहुंचा तो दोनों की लाशें त्रिशूल के सहारे जमीन पर खड़ी थी।
जो भी पॉलिटिशियन अपने फायदे के लिए आम इंसान की जान खतरे में डालने की सोच रहा है, वो मरने के लिए तैयार हो जाए।
देर रात का वक्त है। पुलिस स्टेशन में इंस्पेक्टर्स और कांस्टेबल्स के अलावा अब कोई नहीं है। सब लोग एक शांत रात काटने का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन रात का तकाजा कुछ और ही है।
इंस्पेक्टर साहब, हवलदार, बचाओ हमें, हमें बचाओ, हॉस्पिटल लेके जाओ हमें अभी।
बचाओ। अरे ये क्या, कौन है ये दोनों? हमें बचाओ, हम, हम अपने सारे गुनाह कबूल करते हैं, लेकिन लेकिन हमें बचाओ।
इंस्पेक्टर और दूसरे पुलिस ऑफिसर उनको देखकर हक्का बक्का रह जाते हैं। ऐसे तो सिर्फ फिल्मों में ही होता था कि गुनहगार खुद बोले कि मुझे जेल में डाल दो। इंस्पेक्टर ने बोला,
क्या बकवास कर रहे हो? कौन हो तुम और तुम्हें हुआ क्या है? हवलदार, जल्दी से हॉस्पिटल फोन करो, जीप निकालो, बोलो कि हम आ रहे हैं।
आह, इंस्पेक्टर, हमें
हमें जेल में डाल दो, हम हम बेल पर छूट जाएंगे। हाँ हाँ, हम बेल पर छूट जाएंगे, बस हमें जेल में डाल दो, हमें सरकारी खर्चे पर एम्स भेज दो।
उन दोनों की बात सुनकर इंस्पेक्टर और हवलदार को कुछ सूझ नहीं रहा था। वो उन दोनों को देखते ही रह गया।
इंस्पेक्टर,
संजू और राजू दोनों इंस्पेक्टर के पैरों पर फिर से गिर जाते हैं, लेकिन इस बार उठते नहीं हैं। इंस्पेक्टर और हवलदार उन्हें टच करते हैं और देखते हैं कि वो मर गए हैं।
ये तो मर गए। कौन है ये दो? और इन्हें अगर कुछ तकलीफ थी तो अस्पताल क्यों नहीं ले गए? यहां क्यों आए?
ये देख पुलिस स्टेशन में सब लोग भौचक्के से रह गए थे। आखिर कोई खुद पुलिस स्टेशन में आकर अपना गुनाह क्यों कबूल करेगा?
साहब, ये तो संजू और ये राजू लगता है। अभी दो महीने पहले तो हमने इन्हें पकड़ा था, बेल पे थे दोनों, वो आर्मी ऑफिसर के घर की चोरी के मामले में।
उसका प्रेशर तो मुझे आज भी याद है। अच्छा हुआ वो ऑफिसर बच गया, वरना इन लोगों ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी उस भले आदमी की तेरहवीं होने के लिए। अब खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रहे हो? जाओ जाके हॉस्पिटल को खबर दो। इन लोगों ने जीते जी तो नाक में दम कर रखा था, अब मर के क्या करतब करेंगे क्या पता।
रात को जो पुलिस स्टेशन में हुआ उससे इंस्पेक्टर चकित तो था, लेकिन उसे जो हॉस्पिटल में डॉक्टर ने बताया उससे तो उसका माथा ही ठनक गया।
हम्म, आपके गुनहगारों की मौत ट्रूली शॉकिंग है। ना मैंने ऐसी मौत कभी देखी है और शायद ही मैं फिर से कभी देखूंगा।
क्या मतलब डॉक्टर साहब?
इनकी मौत मांस खाने से हुई है। ऐसा वैसा मांस नहीं, इंसानी मांस, और वो भी कच्चा।
क्या कच्चा इंसानी मांस? ऐसा कैसे हो सकता है? You mean cannibals?
जी हाँ, लेकिन ऐसा लगता है कि इन्होंने पहली बार कच्चा मांस खाया था। इंसानी मांस तो दूर की बात है। फॉरेंसिक रिपोर्ट्स बताती हैं कि ये दोनों शॉक और हार्ट अटैक से मरे हैं। हो सकता है कि कच्चा इंसानी मांस खाने से इनको शॉक लगा हो।
डॉक्टर प्लीज, जब तक हम इसकी पूरी तरह से तहकीकात नहीं कर लेते किसी को डिस्क्लोज मत करो। इस शहर को मैन ईटर की जरूरत नहीं है।
ठीक है इंस्पेक्टर, मैं अपनी रिपोर्ट में ये सब नहीं लिखूंगा, लेकिन जान लीजिए आपके चहेते शहर में अब कुछ ऐसा हो रहा है जो शायद आप ही रोक सकें।
इंस्पेक्टर ने जो सुना उससे वो चकित तो हो गया, लेकिन इन सब के पीछे क्या राज है ये जानने के लिए हमें जाना पड़ेगा कुछ महीनों पीछे।
देर रात है। संजू एक चोरी की हुई गाड़ी तेजी से चला रहा था। उसके साथ राजू, उसका दोस्त और दूसरा चोर भी है।
अरे यार संजू, आज तो हमने बहुत सारा पैसा कमा लिया। अरे किसे पता था कि उस बुड्ढे के घर पे इतना पैसा होता है, हा? चल भाई, दो तीन महीने के लिए आराम हो गया।
अरे भाई आजकल इन बुड्ढों के पास ही इतने पैसे होते हैं, जवानों का पैसा तो ई एम आई और क्रेडिट कार्ड्स बिल भरने में ही चला जाता है। इसीलिए बोलता हूँ पुणे पुणे ऐसी जगह शिफ्ट हो जाते हैं, सीनियर्स ही सीनियर्स और पैसा ही पैसा।
हम्म, भाई अब तो शिफ्ट होना ही पड़ेगा। थोड़ा तीन चार महीने तो अंडरग्राउंड होना पड़ेगा। पिछली बार की तरह इस बार पूरी तरह तो फंसे नहीं, लेकिन बुढ़ा मानेगा भी नहीं, पुलिस केस तो जरूर करेगा।
अरे यार देख, पिछली बार जो हुआ वो मैं मानता हूं कि मैंने गलत किया, लेकिन उस आर्मी ऑफिसर ने हमारा चेहरा देख लिया था और फोड़ भी दिया था। तेरे को भी लगी थी ना? अरे इसीलिए उसका खून करना पड़ा।
अच्छा, खून करना पड़ा। और वो लड़की, उसका क्या था? उसको क्यों मारा? उसने तो हमारा चेहरा भी नहीं देखा था।
अब देख, सबसे पहली बात, अदालत में ये प्रूव नहीं हुआ कि हमने उसे मारा। और दूसरी बात, वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर थी, उसका घर देखा था, चारों ओर सी सी टी वी कैमराज, एक भी पुलिस के हाथों लग जाता तो हमारी शामत थी शामत, समझा? हम बच गए ये समझ कि पुलिस की नजर पड़ने से पहले ही हमने उस लड़की और कैमराज दोनों को गायब कर दिया।
हाँ, और अदालत ने तो हमको बेल भी दी थी। वो लॉयर ने क्या बोला था? हाँ,
अरे विक्टिमलेस क्राइम, हाँ हाँ विक्टिमलेस क्राइम। उसको क्या मालूम कि रोड एक्सीडेंट भी होते हैं।
गुनहगार अपने गुनाहों की जब प्रशंसा करने लगे तो समझना चाहिए कि उसका अंतिम वक्त आ चुका है।
अरे हरामखोर, देख के चलाना। अरे वो जवान लड़की को मार देने का मजा ही कुछ और था। किसी आदमी को मारते हैं तो वो झगड़ा मारा मारी करता है, लेकिन वो लड़की तो मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो बोलते बोलते थकी ही नहीं, और तुमने उसका गला काट दिया।
हाँ बिल्कुल, जैसे कोई कसाई मुर्गे का गला काट देता है।
हाँ और क्या मुर्गी थी वो। देख अपनी फ्रेंड है वो सोशल नेटवर्क पर।
तू तू पागल हो गया क्या? जिसका खून किया उसका सोशल मीडिया पर तो फ्रेंड है।
अरे केस तो चलता रहेगा, लॉयर को क्या मालूम कि सोशल मीडिया पर क्या चल रहा है। हुँ? <laughs> तू फोटो देख, फोटो, क्या कड़क माल है, देख देख।
अरे यार वो सब छोड़, अभी भूख लगी है, कहीं खाना खिला दे यार। अब तू तू बोल रहा है कि अंडरग्राउंड हो जाना पड़ेगा, तो तो क्या पता मुंबई का खाना अब कब नसीब हो।
नहीं
<laughs> हाँ वो तो है भाई। चल, एक नया चाइनीज का ठेला खुला है, वहीं जाते हैं। अरे कल सुबह की टिकट खरीद कर गांव चले जाएंगे।
संजू और राजू को भूख तो लगी है, लेकिन उनको ये नहीं मालूम कि जो उनके साथ अब होने वाला है वो शायद हर गुनहगार को गुनाह करने के पहले सौ बार सोचने पर मजबूर कर दे।
आओ साहब आओ, चांदनी चाइनीज में आपका स्वागत है। बोलिए क्या लाऊं मैं आपके लिए? नूडल्स, सेजवान कि चाउमीन?
अरे राजू, नया चाइनीज का ठेला खुला था ये मालूम था, लेकिन इतना सुंदर है साला ये नहीं मालूम था।
ए साहब, ठेला मत बोलो, दिखता नहीं है? यहाँ बैठने की जगह है और वहाँ लेटने की जगह है। ये ओपन एयर रेस्टोरेंट है चांदनी का, और बहुत जल्द फाइव स्टार होटल भी खोलूंगी मैं।
हाँ हाँ खोल लेना, जरूर खोल लेना, लेकिन पहले आज हमें कुछ खिला तो दो।
जरूर, आइए बैठिए ना।
वो दो चोर आके बैठ जाते हैं और चारों ओर की चकाचौंध देखकर उनके मन में एक ही ख्याल आता है।
अरे भाई अभी खुला है और देख कितना आलीशान है, लगता है बहुत पैसा होगा इनके पास।
लगती तो अकेली है, एक आध वेटर होगा और अंदर एक कुक होगा, और क्या, चार जन और हम माला माल।
अरे वो सब बाद में देखते हैं, अभी बहुत भूख लगी है, पहले वो कर लेते हैं।
आपकी चॉइस तो हमें बाद में मालूम पड़ेगी, पहले ये हमारी कॉम्प्लीमेंट्री डिश तो टेस्ट कीजिए। खाइए जनाब, ये है हमारा फेमस चाउमीन, और बताइए कि आपको कैसा लगा ये डिश।
अरे ये क्या भद्दा टेस्ट है, ऐसे चाइनीज बनाता है कोई?
छी, मुझे तो लगा ये बहुत अच्छा चाइनीज रेस्टोरेंट होगा, ये क्या बकवास टेस्ट है यार।
माफ कीजिए साहब, शायद ये डिश किसी और के लिए बना था और आपने खा लिया।
अरे ये क्या मजाक है, तुमने तो बोला कि ये कॉम्प्लीमेंट्री डिश है।
और अब बोल रही है कि ये किसी और के लिए बना था।
हाँ सर, किसी और के लिए बन रहा था, लेकिन मैं आपके लिए लेकर आ गई।
जैसे मैं अपने पैसे गांव भेजने के लिए तैयार कर रही थी और तुम लोगों ने उनको चोरी करके मुझे मार दिया। <laughs> कहाँ भाग रहे हो?
अभी तो तुमको सब कुछ अच्छा लग रहा था, अब क्या हुआ?
हम हमें माफ कर दो, हमें हमें जाने दो, हमने हमने कुछ नहीं किया।
अरे हाँ, हमें माफ कर दो, हमने हमने कुछ नहीं किया, हमें जाने दो।
माफी? मैं कौन होती हूँ तुम्हें माफ करने वाली? तुम्हें तो बेल मिल ही गई ना, तुमको किस चीज का डर?
हाँ, हम दोनों को बेल मिल गई, हमें अभी जाने दो।
जाने दो।
पता है, तुम दो टक्के के चोरों ने जब मेरे घर पे चोरी की और मैं अपने माँ बाप को पैसे नहीं भेज सकी तो उन्होंने खुदकुशी कर ली।
हमें माफ कर दो, हमें माफ कर दो, हमें माफ कर दो, हमें हमें माफ कर दो।
और क्या नसीब है, जिस गाड़ी में मैं उनके अंतिम संस्कार के लिए गांव जा रही थी उसका भी एक्सीडेंट हो गया। उस दिन से उस दिन से मैं तुम्हारा यहाँ इंतजार कर रही हूँ कि तुम मिलो तो पूछूं। तुम्हारे एक चोरी करने की वजह से तीन लोगों की मौत हुई है। कहाँ का है ये विक्टिमलेस क्राइम? संजू और राजू को अब समझ में आता है कि उनके गुनाहों ने उन्हें अब पकड़ लिया है। वो बिलबिलाने लगते हैं, लेकिन चांदनी की आंखों में रहम की कोई गुंजाइश नहीं है। अब अब अगर तुम यहीं मरना नहीं चाहते तो ये कच्चा गोश्त खाओ और जाओ जाओ पुलिस स्टेशन में सब बयान कर दो, वरना ये तो तय है कि मेरे होटल में और दो भूत आ जाएंगे अभी इसी वक्त।
नहीं नहीं, हम खाएंगे, हमें जाने दो।
हम यही खाएंगे, हमें जाने दो,
इस तरह उस चुड़ैल ने संजू और राजू को पूरी रात इंसानी मांस खाने पर मजबूर कर दिया। वो दो तो वहां से जैसे तैसे निकल गए।